हाय दोस्तों, ये हीट एंड मास ट्रांसफ़र का लेक्चर नंबर 61 है और इस लेक्चर में हम केस थ्री के लिए Numerical करेंगे when fin is losing heat at the tip. तो चलिए Numerical देखते हैं। देखिए ये हमारे पास फॉर्मूले हैं टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए और हीट फ्लो रेट के लिए, और ये हमारे पास Numerical है। तो चलिए Numerical रीड करते हैं। A motor body is 360 mm in diameter outside and 240 metre long. तो ये हमारे पास मोटर बॉडी है और इसका हमें डायमीटर गिवन है। तो ये इसका डायमीटर है, ये कितना है 360 mm और इसकी लेंथ कितनी है 240 mm। तो लेंथ का मतलब ये वाली लेंथ इस तरह से ये है 240 mm। उसके बाद its surface temperature should not exceed 55 degree Celsius. तो इसकी सरफेस का टेम्परेचर हमें दिया गया है 55 degree Celsius. When dissipating 340 watt, तो हमारे पास Q की वैल्यू गिवन है, Q fin equal to 340 watt. Longitudinal fins of 15 mm thickness and 40 mm height are proposed. तो हमारे पास जो fin है उसकी थिकनेस और उसकी हाइट गिवन है। तो जैसे कि ये fin है तो इसकी थिकनेस का मतलब ये वाली जो थिकनेस है ये कितनी है 15 mm। थिकनेस को हम वाई से रिप्रेजेंट करते हैं और उसके बाद 40 mm हाइट गिवन है। तो हाइट का मतलब क्या है कि ये वाली डिस्टेंस, ये इसकी हाइट है, ठीक है। तो ये क्या है fin का बेस। तो जैसे कि ये fin का बेस है और fin इस तरह से इसमें अटैच है, और ये क्या थी इसकी fin की हाइट, तो ये कितनी है 40 mm। तो अब आप देख करके बताइए कि ये जो 40 mm है ये क्या है, ये fin की लेंथ है या नहीं है। देखो ये fin की लेंथ है क्योंकि जो भी हमने डेरिवेशन किए थे उसमें इस तरह से बेस बनाया था और बेस से जो भी हमने fin अटैच किया था उसकी लेंथ हमने बेस से ही मेजर की थी। तो 40 mm क्या है, ये fin की लेंथ है। तो एल इक्वल टू हमारे पास कितना है 40 mm। इसे मीटर में लिख लेते हैं तो कितना आएगा 0.04 मीटर। और जो थिकनेस है तो उसे हम वाई से लिख लेते हैं तो y equal to fifteen M M और मीटर में कितना आएगा 0.015 मीटर।
अब इस डायग्राम में देख करके बताइए कि जो इस fin की विड्थ है यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये कितनी है। तो जो ये मोटर बॉडी की लेंथ गिवन थी यही क्या है, इस fin की विड्थ है। तो इसे हम लिख लेते हैं B equal to two forty M M और मीटर में कितना आएगा ये पॉइंट टू फोर मीटर। चलिए आगे देखते हैं। The convection coefficient is forty, तो heat transfer coefficient कितना गिवन है forty. Determine the number of fins required. तो हमें यहाँ पर मोटर बॉडी पर कितने Fins लगाने चाहिए वो हमें कैलकुलेट करना है। Atmospheric temperature is thirty degree Celsius, तो टी ए की वैल्यू है thirty degree Celsius and the thermal conductivity is forty, तो के की वैल्यू हमें फोर्टी गिवन है। तो जैसे कि मोटर बॉडी की सरफेस का टेम्परेचर हमें गिवन था फिफ्टी फाइव डिग्री सेल्सियस, तो यही टेम्परेचर क्या होगा, fin के बेस पर भी होगा। तो हम कह सकते हैं कि जो बेस टेम्परेचर है वो कितना है, फिफ्टी फाइव डिग्री सेल्सियस। तो चलिए नंबर ऑफ Fins कैलकुलेट कर लेते हैं। तो नंबर ऑफ Fins कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे कि ये हीट फ्लो रेट वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और हम यहाँ पर एन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो एन क्या होता है, नंबर ऑफ Fins। तो चलिए मैं ये वाला फॉर्मूला लिख लेता हूँ। देखिए यहाँ पर ये नहीं गिवन है कि जो हमारे पास fin है ये इनफाइनाइट लॉन्ग है या इंसुलेटेड है टिप पर, या यहाँ पर टिप पर हीट लॉस होती है। तो इसकी कन्फ्यूजन हम किस तरह से दूर करेंगे, जैसे कि हमें यहाँ पर लेंथ गिवन है पॉइंट जीरो फोर मीटर, तो ये इनफाइनाइट long fin नहीं है, तो इसका मतलब ये इंसुलेटेड हो सकता है या यहाँ पर हीट लॉस हो सकती है कन्वेक्शन के द्वारा। तो या तो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई किया जाएगा या ये वाला फॉर्मूला अप्लाई किया जाएगा। अब जैसे कि क्वेश्चन में ना तो इंसुलेटेड बोला है और ना ही हीट लॉस बोला है, तो हम इन दोनों में से कोई सा भी फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको इस वाले फॉर्मूले से करके दिखाता हूँ, तो चाहे तो आप इससे भी कर सकते हो, लेकिन जो आंसर है वो डिफरेंट आएगा। लेकिन एग्जाम में आप किसी से भी कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर कुछ भी बोला नहीं है। तो चलिए इस वाले फॉर्मूले में हम सभी वैल्यू पुट करते हैं और वहाँ से हम नंबर ऑफ Fins कैलकुलेट कर लेते हैं। तो जैसे कि हमें यहाँ पर m की आवश्यकता है तो हम m फाइंड कर लेते हैं। तो m के लिए क्या फॉर्मूला होता है, under root H P upon K A C S. तो सभी की वैल्यू पुट करते हैं। तो देखो h की वैल्यू कितनी है फोर्टी और पेरीमीटर कितना रहेगा, देखो y और b गिवन है, तो पेरीमीटर कितना होता है टू बी प्लस वाई, तो b की वैल्यू कितनी है पॉइंट टू फोर और y की वैल्यू पॉइंट जीरो वन फाइव, और उसके बाद थर्मल कंडक्टिविटी कितनी है फोर्टी।
और क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या होता है, बी इंटू वाई, तो बी की वैल्यू पॉइंट टू फोर और वाई की वैल्यू पॉइंट जीरो वन फाइव। तो इसे सोल्व करेंगे तो यहाँ से एम की वैल्यू आएगी इलेवन पॉइंट नाइन। तो चलिए अब नंबर ऑफ Fins फाइंड कर लेते हैं। देखो क्यू fin की वैल्यू कितनी गिवन है, थ्री फोर्टी, तो three forty equal to under root H की वैल्यू कितनी गिवन है फोर्टी और perimeter two B plus Y, तो ये वाली वैल्यू रख देते हैं। तो टू बी की वैल्यू पॉइंट टू फोर और वाई की वैल्यू पॉइंट जीरो वन फाइव, और उसके बाद हमें क्या चाहिए के, तो के की वैल्यू कितनी है फोर्टी, और फिर उसके बाद क्रॉस सेक्शनल एरिया, तो बी इंटू वाई, तो बी की वैल्यू पॉइंट टू फोर और वाई की वैल्यू पॉइंट जीरो वन फाइव, और T naught minus T A, तो हमारे पास जो बेस टेम्परेचर है वो कितना गिवन है फिफ्टी फाइव डिग्री सेल्सियस, तो टी नोट की वैल्यू है फिफ्टी फाइव और टी ए की वैल्यू है थर्टी, तो यहाँ पर लिखते हैं फिफ्टी फाइव माइनस थर्टी, और उसके बाद यहाँ पर वैल्यू पुट करते हैं तो टेन हाइपरबोलिक एम की वैल्यू इलेवन पॉइंट नाइन और लेंथ कितनी गिवन है हमें point zero four plus H upon K M, तो एच की वैल्यू कितनी है हमारे पास फोर्टी और कंडक्टिविटी भी है फोर्टी और एम की वैल्यू इलेवन पॉइंट और देखो one plus H upon K M, H की वैल्यू फोर्टी, के की वैल्यू फोर्टी और एम की value eleven point nine into tan hyperbolic M L. तो चलिए इसे सोल्व करते हैं। तो जब हम इसे अंडर रूट वाली वैल्यू को सोल्व करेंगे तो ये आएगा one point seven one three nine और इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आएगा ट्वेंटी फाइव। और देखो जब हम इसे सोल्व करेंगे टेन हाइपरबोलिक को तो ये आएगा पॉइंट फोर फोर और ये आएगा point zero eight four upon one plus, और जब हम इसे सोल्व करेंगे तो ये आएगा point zero eight four into point four four. तो यहाँ से एन की वैल्यू आएगी फिफ्टीन पॉइंट सेवन, तो इसे हम राउंड ऑफ करेंगे तो यहाँ से एन की वैल्यू आएगी सिक्सटीन। तो जो मोटर बॉडी के द्वारा थ्री फोर्टी वोट की हीट जनरेट होती है उसे हम सिक्सटीन Fins यूज करके डिसिपेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। इससे अगली वाली वीडियो में हम Question-2 करेंगे जो केस थ्री के लिए ही है।